तो वेलकम एवरीवन, माइनेम नीरज, अंजो वाचिंग नीरी व्यूपॉइंट, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे नेट्फिलिक्स की न्यू सीरीज, इसका नाम है ब्रैं न्यू चैरी फ्लेवर, इस शो को 2020 में रिलीज किया गया है, जो होर थिल क्राइम से भरा और शो है, और सीरिसली बहुत लंबे टाइम के उस बार नेट्फिलिक्स पर कोई ऐसा शो रिलीज हुआ है, जिसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा वक्त जरूर लगेगा, और इस शो को मैं दो पार्ट में डिवाइड करके एक्स्पेंट करने वाला हूँ, क्योंकि ट को के में दिन में आपको रोजा सलाजार और भी काफे सार ग्रेट एक्टर देखने के लिए मिलेंगे, और यह एक 18 प्लस सीरीज होरर सीरीज है, और वीडियो में आगे बनने इस पे लिए एक रुक्वेस्ट आ, अपने एरफोंस का जूस कर लें और चैनल को सब्स्क्राइ को स expertise में देखने के हैं, और तब ही ऋने एक रँपर रहा होता है, जब हमें वहां पर उसकी गल्फ्रेंद के लिए मिलती है को सब्सक्राइब कर देखने के है और кोड जहां पर लीजा को जे बोलता है कि ओ जंगल में कुछ हुआ ता जो तुम हमें नहीं बता रूरी और तभी हमें हमें यहांपर नेक्स सिं देखने के लिए मिलता है जब वो एक रेस्टोनेंट में जाती है और तब ही हमें वहाँ पर एक person देखने के लिए मिलता है जो कि खाना खा रहा होता है जो कि एक तरह से Lisa से बात कर रहा होता है और जहाँ पर Lisa उससे जे पूछती है कि तुमको मेरी short film कैसे मिली जो कि मैंने सिर्फ कुछ limited person को ही send की थी और जहाँ पर वह person जे बोलता है कि मैंने उस movie को देखा और मैंने इस movie को कैसे देखा है तो मैं इसे फरक नहीं पढ़ना चाहिए अब जहाँ पर Lisa को वह अपना नाम बताता है जिसका नाम Liu होता है जो कि एक great Oscar winning director होता है जो कि उसको first short देने के लिए तैयार हो जाता है यहाँ पर वह उसको $10,000 देता है और जे बोलता है कि हम इस movie को एक साथ direct करेंगे और उसको एक contract देता है जहाँ पर हमें यह भी पता लगता है कि Liu ने कि पिछले 1985 से एक तरह से कोई भी hit नहीं दी और इस series का सारे का सारे का float आपको 90's में ही देखने के लिए मिलेगा और इस तरह से हमें episode 1 का end होता हुआ दिखाई देता है तब ही हमें यहाँ पर episode 2 देखने के लिए मिलता है जब जहां पर Liu और L이사 से बहुत वड़ेाक्टर की पार्टी में जाते है जिसका नाम माइक होता है जहां पर Liu और Lisa उस पार्टी में जाते है और पार्टी में जाने के बाद रूसको अकेला शोट कर एक तरह से दूर्ट τα जाता है और तबी हमें जहां पर एक लड़के के एंट्री होती हुई दिखाई देती है जिसका नाम रोय हाथवे होता है जो कि एक ग्रेट एक्टर होता है तबी जहां पर रोय हाथवे उसे बात करता है उसे जे बोलता है कि तुम्हें एक लेडी बहुत लंबे समय से देख रही है औ के लिए तुम्हें मेरी जिरूरत पड़ेगी अब जहाँ पर स्भिलिश ले देखने के लिए मिलता है जब लीजा अपने रूम पर होती है और लीजा अपने रूम में एक तरह से नहारी घर्थिया और तभी हमें जहाँ से लू के घर पर जाती है और लू के घर पर जाके वहाँ पर चिलाना शुरू कर देती है और जहां पर हमें लू की फैमिली भी देखने के लिए मिलती है उसकी वाइफ और उसका बेटा जोनेथन अब हमें जहाँ पर next जे देखने के लिए मिलता है जब लू उसको जे बताता है कि जे फिल्म इंडस्ट्री है जे एक तरह से ऐसे ही नहीं चलती और जहाँ पर लू एक तरह से जे बोलता है कि तुम्हारी मां ने तुमें इसलिए छोड़ दिया था कि तुम कि तुम इसके like ह नहीं हो और जहाँ पर वो Lisa को एक तरह से बहुत पूरी तरह से गले से पकड़ के तोर्चर करता है और जहां से Lisa हमें जाती भी दिखाई देती है तब ही हम यहाँ पर Next Scene देखने के लिए मिलता है जब जहाँ पर Lisa जे बोलती है कि मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूं और लीजा जे बोलती है कि मुझे उस लूग को खतम करना है उसकी लाइफ को नर्क बनाना है उसने मेरी मूवी को शीन लिया और जहां पर बूर जे बोलती है कि मैं उसको कर्स कर सकती हूं लेकिन इसके लिए तुम्हें बहुत ही भारी कीमर चुकानी पड़ेगी जहाँ पर Lisa एक तरह से बहुत जाला पेन में हमें दिखाई देती है और तब ही हमें जहाँ पर उसके मुँँ में से एक kitten निकलती ही दिखाई देती है kitten का बच्चा जो की देखने में वहुत ही creepy लगता है और जहाँ से हमें जे पता लगता है कि Lisa से जो payment है बुरो वो kittens के रूप में लेने वाली है और तब ही हमें यहाँ पर next scene देखने के लिए मिलता है जब जहाँ पर बुरो और Lisa के बीट में बात होती है जब जहाँ पर बुरो और Lisa को कुछ पीने के लिए देती है और पीने के बाद जे बोलते है कि इसके बाद तुम्हें कुछ अजीब और गरीब सा मेसूस जरूर होगा और दूसरी यहाँ पर चीज़ देखने के लिए मिलता है लू और रोय एक तरह से Lisa की शोट फिलम देख रहे होते हैं जिसको देखने के बाद वो एक तरह शोक हो जाते हैं कि कोई फर्स अटेम्ट में इतनी अच्छी मूवी कैसे बना सकता है अब हमें यहाँ पर Lisa और बुरो का सीज़ देखने के लिए मिलता है जो कि बुरो एक तरह से उसको कुछ पीने के लिए देती है और उसको जे बोलते है कि तुम्हें कल 11 बजे तक इसको खतम करना है और एक तरह से उसके कुछ बाल को लेकर आना है मेरे पास लू के ताकि मैं उसकी लाइफ को तुमारे साथ कनेक्ट कर सकूँ ताकि हम लू को कर्स कर सकें अब जहां पर हमें एपिसोड 3 की स्टार्टिंग होती हुई दिखाई देती है और हमें जहां पर लिसा एक तरह से कोड के रूम में देखने के लिए मिलती है अपार्टमेंट में अब जहां पर वो कोड को एक तरह से पूरी सचाई बता देती है और Jay بोलती है कि मैं लुग को कर्स करने वाले हूँ अब जहां पर kot Jay बोलता है कि जो तुम्हें गहान पर तिंग चाहिए वो मैं तुम्हें नहीं दिलबा सकता है ताकि वो look को distract कर सके और वहां से कुछ चीजों को चुरा सके अब जहां पर वो कुछ इस things में कामजाब भी हो जाती है लेकिन वहां पर पुलिस आ जाती है और जहां पर पुलिस जैसे ही आती है तो उसको प्रिजर में कर देती है और जहांपर प्रिजर में हमें और वी काफे चाहर लेडिस देखने के लिए मिलती हैं जो कि उसको बुली करती है और जहांपर वो लीजा को जह बूलती है कि जह तुम्हें टैटू वो उस जैगवर वाले घर से ही मिला है जो कि payment को बहुत बुरे तरीके से लेती है अब वो जहाँ पर उसको bully कर रही होती है और जहाँ पर Lisa एक तरह से फिर से vomiting करना शुरू कर देती है और जहाँ पर उसके मूँ से हमें फिर से kitten निकलती हुई दिखाई देती है जो कि बहुत ही creepy लगती है और तब ही हमें जहाँ पर सारी वहाँ से पीशे हटती ही दिखाई देती है और तब ही हमें जहाँ पर Lisa की बेल होती ही दिखाई देती है जो कि Roy Hathway ने कराई होती है अब जहाँ पर Roy Hathway उसको lift देता है और उसके apartment पर शोड़ता है और तभी हमें वहाँ पर एक तरह से लू आता हुआ दिखाई देता है और जहाँ पर लू एक तरह से जे बोलता है कि मैं तुम्हें और मुखा देता हूँ अगर तुम करना चाहो तो कर सकती हो मेरे साथ काम अब जहाँ पर लोग कर्स करने के लिए उसको अपने कुछ बाल दे देता है और जहाँ पर हमें जैक स्टे देखने के लिए मिलता है जब लीजा बूरो के पार जाती है जैसे वो बूरो के पार जाती है तो वहाँ से वही डार्क मैजिक वाल तिंस करना शुरू करती है और त दूसरी और हमीं जहां पर ज fled़ती है मैं न 시न नहीं पूरो तब Azra जाती है और उस पेड़ में से फूल को ढूंख सागी और तभी हमें जहां पर लीजा एक तरह से उस फूल को ढूनने लगते हैं जहां पर वो डौनों उस फूल को ढूनते हैं और जहां पर एक तरह से लीजा को वो फूल मिल जाता है अब जहां पर लीजा एक तरह से उस फूल में से जो भी थिंग्स होती है भी निकालती है जिसमें से हमें एक कीड़ा भ पाता तब ही हम यहां पर नेक्स सीन देखने के रहे मिलता है जब जहां पर लीजा रोए के साथ लू की पार्टी में जाती है पानी में गिर जाता है जिसकी हाफ बोड़ी एक तरह से पैरलाइस हो जाती है तब ही हमें फूर्थ एपिसोड की स्टार्टिंग देखने के लिए मिलती है और जहां पर हमें लू की फैमिली देखने के लिए मिलती है जो की पूरी तरह से के उस से बरी हुई होती है जहाँ पर लू बहुत जाए तकलीफ में होता है और जहाँ पर जोनाथन जैसा ही उठता है तो जहाँ पर उसके पैर में एक तरह से कोई मकडी कात लेती है और तब ही हमें यहां पर नेक्स जे देखने के लिए मिलता है जब जोनाथन बहुत तकलीफ में होता है और उसको खोस्पिटर ले जाया जाता है और उसको एक तरह से ऐसी बिमारी हो जाती है कि वो एक तरह से मर्द भी नहीं रह पाता अब जहां पर हमें Lisa और Lou एक रेस्टराण में मिलते हुए दिखाए देते हैं और Lou के साथ वही परसन होते हैं जिसको Lisa उसके घर में लेके गई थी दिस्टेक्ट करने के लिए अब हमें जहांपर नेक्स देखने के लिए मिलता है जब जहांपर लू जे बोलता है कि तुम लोग को उसका पीछा करना है उसकी डेडी रुटीन के बारे में मुझे बताना है कि वो सब जे क्या कर रही है तब ही जहांपर हमें लीसा देखने के लिए मिलती है और हमें जहांपर बूरो देखने के लिए मिलती है अब वो जहांपर बूरो के साथ बात करती है और बूरो को जह सब रोकने के लिए कहती है क्योंकि वो सब बहुत ही dangerous हो रहा होता है जिस तरह से लूकी एक तरह से family पूरी तरह से destroy होने वाली होती है और जो film उसकी direct करने वाला होता है वो भी आदमी पूरी तरह से paralyze हो चुका होता है अब हमें यहांपर एक और लेदी देखने के लिए मिलती है जो कि बूरो को एक तरह से Jennifer बोलती है जो कि इसको दो तिन बार Jennifer बोलती है लेकिन Jennifer बोलने के बार फिर से हमें next day देखने के लिए मिलता है जब जहांपर बूरो एक तरह से रेक्ट नहीं करती है और वहां से चली जाती है और तब ही हमें यहांपर next day देखने के लिए जो कि लूका लड़का है अब वो होस्पिटर में अचानक से उठता है जोंबिस की तरह के लिए मिलता है जब रोय और लिसा एक तरह से घर पर वापस आ रहे होते है लिसा के अपार्पनries पर और जहांपर लिसा बहुँ जाई तकलीफ में होती है क्यूंकि उसने बूरो को जे बोल रहा होता है कि वो अब किटन्स के रूप में तुमें पेमर्न मिल्स को जाता है जो की बूरो का होता है अब जहां पर ऑपने रपार्टमेंट में देखने के रिखने के लिए मिल्ता है अब जहां पर लीषब नंतो है तो उसके स्टमक के पास वाले शीदि के ऊपर उपरे Councillor रे ambassadors होता है कि उसका प्राइवेट वहां से शिफ्ट होकर उसकी स्टमक के पास आ गया है जहांसे वह वहां पर उसने फिंगर को फेरती है तो वहां पर उसको बहुत जड़े इमोशन जागने लगते हैं और तभी हमिन रूए यहां पर लिएखने के लिए लुदं के लिए मिलता है जब जब वहां रोए एक तरह से लिसा के अगयेँ टउसके अनदर उसके अरे अहुत पावा उस उसको कोफी देते हैं वहां से जाता हुआ दिखाई leos चाहूं के बाद गरता है और जो प्डूर सीमिलने के बाद जाइये प्राव में अच्छा गर्वी दलवाद Все 가운데 का रही लैक estat है क्योंकि इससे मेरी family बहुत तकलीफ में जा रही है अब जहां पर बूरो जहें बोलती है कि मैं सकर्ज को खतम नहीं कर सकती है क्योंकि Lisa और तुम एक साथ connected हो और जहां पर बूरो लुको जहें बोलती है कि Lisa के साथ कुछ जंगल में हुआ था तुम उस thing को find out करो वहाँ पर ज खाई देता है जहां पर हमें चार एपिसोर्स के अंदर एक कहानी तो मज़ लगी है कि बुरो ही यह है जो एक तरह से लू और लीसा का इस्तमाल करने वाली है I hope so अब आगे स्टोरी में क्या होगा जहे आपको खोद देखना होगा जिसके लिए आपको एक दिन का वेट करना होगा जिसका सेकेंड पार आपको वन डे आफ्टर देखने के लिए मिलेगा I hope कि आपको हमारी ब्रैंड यू चैरी फ्लेवर की स्टोर अगर आप नेक्स पार देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करता वीडियो को लाइक करता अगर आपको अच्छी लगी हो मिलेंगे हमारी नेक्स वीडियो में जब तक लिए बाए बाए और डाउनलोडिंग इंक आपको हमारी टेलीग्रम चैर्ट पर मिल जाएग झाल